हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर पवन कुमार एक बार फिर हमारे YouTube channel IETR technology में आप सबका स्वागत करता हूं। कई दिन पहले मेरे एक फ्रेंड राहुल जी का फ़ोन आया है। तो राहुल जी जो एक गवर्नमेंट कॉलेज में मैकेनिकल डिपार्टमेंट में प्रोफेसर हैं, वो कह रहे थे कि सर आप एक वीडियो बनाओ जो कंपनीज, फैक्ट्री, किसी इंडस्ट्री में जो डिपार्टमेंट है उनमें काम कैसे होता है। तो आज हम इंडस्ट्री के कुछ डिपार्टमेंट के बारे में बात करेंगे और साथ में हम बताएंगे कि IETR industrial engineering tool room जो कि एक टेक्निकल सेंटर है वो कोर्स कैसे करवाते हैं। तो हम बात करते हैं आज उस टॉपिक पे जो इंडस्ट्री से रिलेटेड है। तो जैसा कि हम जानते हैं आज के टाइम पे टेक्निकल दौर के चलते हुए जो IETR technical centre है वो अपने बच्चों को मेन ट्रेनिंग जो टूल रूम से रिलेटेड होती है वो technical training देते हैं और उन टूल के बारे में जो एडवांस टूल है आज के टाइम पे जो इंडस्ट्री यूज कर रही है, उन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है जो, उन एडवांस टूल के बारे में हम अपने स्टूडेंट को पूरी नॉलेज देते हैं। कहने का मतलब क्या है कि हम ऐसा नहीं करते कि सिर्फ स्टूडेंट को हार्ड वर्क ही सिखाना है, टूल रूम में जो काम हो रहा है वही सिखाना है, या जो टूल रूम में मशीनरी है सिर्फ उन्हीं की प्रैक्टिकल करवानी है। हम बच्चों को हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी सिखाते हैं। स्मार्ट वर्क से मतलब क्या है कि उस इंडस्ट्री को कौन सा डाटा या कौन सा एडवांस सॉफ्टवेयर है जो ज़्यादा से ज़्यादा उनके काम आता है और उनकी जो वर्किंग एरिया है, जो उनका काम करने का तरीका है, उसको स्मूथ करता है। हमारा मेन फोकस है कि हमारे स्टूडेंट जिस कंपनी में भी जाए वो उस कंपनी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस दें। तो आइए हम बात कर रहे हैं कि आज की जो मॉडर्न इंडस्ट्री है, उन इंडस्ट्री को जो एम्प्लॉय हैं टेक्निकल दौर में किस टाइप के एम्प्लॉय चाहिए और उस फैक्ट्री की ज़रूरत क्या है। जो मॉडर्न इंडस्ट्री है वो आज के टाइम पे क्या है, एनालिटिकल काम ज़्यादा करती है। एनालिटिकल की हम बात करते हैं कि जैसे एम आई एस एनालाइज है, कहने का मतलब मैनेजमेंट इन्फो सिस्टम है जो, वो ज़्यादा चाहिए। कॉस्टिंग एनालाइज है कि चलो ठीक है, पार्ट हमने बना लिया, प्रोडक्ट हमने तैयार कर लिया, उसके बाद उसको मार्केट में बेचना भी है तो उस हिसाब से उसकी कॉस्ट क्या बनेगी। उसके बाद हर एक कंपनी चाहती है कि मेरा एक शेड्यूल हो कि जो डिस्पैच का टाइम है, जो जो मैंने प्रोडक्ट बनाया है अगर मैं उसको डिस्पैच कर रहा हूँ तो उसका एक टाइम है, उसका एक शेड्यूल होता है, वो सारा कुछ जो आज के मॉडर्न कंपनी है वो देखती हैं। उसके बाद मैन पावर है कि ठीक है हमारे पास वर्कर लगे हुए हैं, मैन पावर कितना खर्चा आ रहा है, उनकी कितनी स्ट्रेंथ है, वो सारा का सारा डाटा आज के टाइम पे कंपनी को चाहिए होता है। जैसे रॉ मटेरियल है उसके बारे में पूरी डिटेल चाहिएगी, मशीन का जो वर्किंग टाइम है कि कितने घंटे काम हुआ, कितना प्रोडक्शन निकली है, कितनी निकलनी चाहिए थी, वो सारी चीज़ें आज के टाइम पे जो टेक्निकल दौर है हर एक इंडस्ट्री को चाहिए। तो IETR अकेला ऐसा टेक्निकल सेंटर है जो ये सारे के सारे कोर्सेज जो हाई लेवल कोर्स हैं, जो रिस्पॉन्सिबल कोर्स हैं, जो एक मैनेजमेंट के कोर्स हैं, वो भी करवाता है। उसके बाद IETR हर एक कैंडिडेट की हेल्प करता है कि उसको अच्छे से अच्छी जो इंडस्ट्री में एक्सीलेंस नॉलेज है, advance TECHNOLOGY है, वो सिखाई जाए। जैसे हम बात कर रहे थे एनालिटिकली नॉलेज है, प्रैक्टिकली नॉलेज है, सिस्टमेटिकली नॉलेज है, वो सभी की सभी नॉलेज IETR provide करवाता है। IETR industry के उन मेन एरिया, मेन डिपार्टमेंट पे फोकस करता है जिसकी रिक्वायरमेंट इंडस्ट्री ज़्यादा से ज़्यादा बताती है, क्योंकि आज के टाइम पे हर एक को advance TECHNOLOGY है, एडवांस चाहिए हर एक को। लेकिन ऐसा नहीं है कि एडवांस ही सिर्फ सिखाया जाता है, जो हमारा पुराना वर्किंग सिस्टम है उसको देख के ही एडवांस सिस्टम बनता है। कहने का मतलब 80% आज भी जो मेथड है यूज करने का वो पुराना है।
हम पुराने को लेके जो नया एडवांस है वो भी बच्चों को सिखाते हैं। उसके बाद डाटा एनालाइज करना है कि कोई चीज़ जब इंडस्ट्री में बन रही है उसके लिए चेक लिस्ट क्या बनेगी, फॉर्मेट क्या बनेगा, एम्प्लॉय ने करना क्या है, एम्प्लॉय ने ये काम नहीं करना है, वो पूरा का पूरा डाटा कैसे होता है, कैसे बनेगा, वो हम सारा कुछ सिखाते हैं। तो हम बात कर लेते हैं IETR में कुछ मेन मेन कोर्स जो IETR बच्चों को सिखाता है। उसमें हमारे जो कोर्स हैं वो ऑटो कैड जो मोस्टली सभी जानते हैं, जो जितने भी टेक्निकल स्टूडेंट हैं, जो डिजाइन डिपार्टमेंट का काम है, ऑटो कैड है, सॉलिड वर्क्स है, कैटिया है, प्रोई है। उसके बाद जो मशीन शॉप है, सीएनसी लेथ मशीन की ऑपरेटिंग प्रोग्रामिंग हम सिखाते हैं, वीएमसी मशीन की ऑपरेटिंग और प्रोग्रामिंग सिखाते हैं, सीएनसी डब्ल्यूईडीएम मशीन है, WEDM wire electric discharge machine जिसको इंडस्ट्री लैंग्वेज में वायर कट मशीन भी बोलते हैं, हम उसकी ऑपरेटिंग और प्रोग्रामिंग भी करवाते हैं। उसके बाद जो हमारे पास जो सभी cad cam जो भी सॉफ्टवेयर हैं हम वो करवाते हैं। उसके बाद sheet metal tool and die का डिज़ाइन कैसे बनता है वो करवाते हैं, मोल्ड टूल करवाते हैं। उसके बाद जो मैं पीछे ही बता रहा था कि जितने भी हाई लेवल कोर्स हैं, जो मैनेजमेंट कोर्स हैं, वो भी हम करवाते हैं। तो ये कोर्स के बारे में थोड़ा बहुत डिटेल दिया मैंने। अब हम बात करते हैं इंडस्ट्री के डिपार्टमेंट के बारे में। पहला डिपार्टमेंट हम लेते हैं डिजाइन डिपार्टमेंट। डिजाइन डिपार्टमेंट क्या है? अगर हम सही मायने में देखें तो डिजाइन डिपार्टमेंट किसी भी कंपनी की नींव होता है। जो डिजाइन डिपार्टमेंट ने ड्राइंग या डिजाइन या प्रोडक्ट के रिलेटेड कुछ भी बनाया है उसको ही लेके हर एक डिपार्टमेंट काम करता है। जैसे ही डिजाइन डिपार्टमेंट ने जो भी डिजाइन तैयार कर दिया, उसी बेस पे सारी इंडस्ट्री में जितनी भी मशीनरी है, जो भी वर्कर हैं, उसी ड्राइंग को लेके उसी के हिसाब से काम करते हैं। कहने का मतलब डिज़ाइन डिपार्टमेंट एक अच्छा कोर्स है अगर हम डिज़ाइन का कोर्स करते हैं, क्योंकि एक अच्छे डिज़ाइन मैकेनिकल डिज़ाइनर को ये पता होता है कि जो मैंने बनाया है, जो मैंने काम किया है, उस काम का यूज या उस डिज़ाइन का यूज कौन सी मशीनरी पे कैसे होना है।
उसके बाद हम आगे चलते हैं। ये भी एक डिज़ाइन डिपार्टमेंट का ही कोर्स है, sheet metal tool design. Sheet metal बताने से पहले मैं बता रहा हूँ, जैसे अगर हम मोस्टली मार्केट की बात करते हैं, हमारे पास दो प्रकार के पार्ट ज़्यादा मिलते हैं। या तो कोई भी पार्ट जो इंडस्ट्री बनाती है वो किसी स्टील में बनेगा, लोहे में बनेगा, या कोई भी पार्ट जब वो बनाती है वो आपको प्लास्टिक का पार्ट मिलेगा। Sheet metal tool and die design से मतलब क्या है कि ऐसा पार्ट जो किसी सीट में से कट के बनता है उसको हम सीट मेटल टूल या सीट मेटल कंपोनेंट बोलते हैं। जो टूल्स एंड डाई है वो क्या है कि जिसके थ्रू उस मेटल को काटा जाना है, या जिसके थ्रू जो टूल है, जो मैंने पार्ट तैयार करना है, जो मेरा डाई है या टूल है उसको जो तैयार कर रही है उसका जो डिज़ाइन है वो भी डिज़ाइन डिपार्टमेंट का ही काम है। उस डिज़ाइन को देख के, उस जो टूल और डाई का जो डिज़ाइन डिपार्टमेंट ने बनाया है उस डिज़ाइन को ही देख के जो मटेरियल स्टोर है वो मटेरियल अलाउ करेगा। उसके बाद जो टर्नर है वो उसी साइज को टर्निंग करेगा या उसका एक साइज बनाएगा जो डिज़ाइन डिपार्टमेंट ने बताया है। उसके बाद जो भी कटिंग होनी है किसी मशीन पे उस ड्राइंग के अकॉर्डिंग ही कटिंग होगी। इसीलिए डिज़ाइन डिपार्टमेंट या ड्राइंग का या डिज़ाइन का एक कोर्स है वो सबसे अच्छा है। ये सीट मेटल की हम बात कर रहे थे। उसके बाद हम बात करते हैं मोल्ड टूल यानी कि प्लास्टिक के पार्ट। जो प्लास्टिक का पार्ट है उसका जो डिज़ाइन जब तैयार होता है वो किसी एक शेप या मोल्ड में तैयार होता है। मोल्ड यानी कि हिंदी में हम ढलाई का टूल बोल देते हैं उसको। जो मोल्ड टूल का डिज़ाइन है वो भी ड्राइंग जो डिज़ाइन डिपार्टमेंट का काम है, उसको पहले पार्ट का वो ड्राइंग बनाएगा, उसके बाद उसका कंप्लीट टूल डिज़ाइन बना के देगा। कहने का मतलब ऐसा नहीं है कि मुझे ऑटो कैड आती है, सॉलिडवर्क्स आता है चलाना तो मैं एक अच्छा डिज़ाइनर हूँ। नहीं, आपको उस पार्ट का टूल या डाई डिज़ाइन भी आना चाहिए। अगर आपको ये चीज़ें आती है तो आप अच्छे मैकेनिकल डिज़ाइनर हो। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मशीन शॉप के बारे में। मशीन शॉप में हम बहुत सारी मशीनें देखते हैं, लेकिन हम आज बात करेंगे जो advance technology है, जैसे सीएनसी लेथ मशीन है। तो IETR CNC lathe machine की ऑपरेटिंग और प्रोग्रामिंग दोनों करवाता है।
ये मशीन जब हम ऑपरेटिंग की बात करते हैं, जो ऑपरेटिंग जो ऑपरेटर पैनल है वो आपका फानुक भी है, सीमेंस भी है और अदर जो कंट्रोल है वो भी है। तो IETR आपको फानुक भी, सीमेंस भी और अदर कंट्रोल जो मित्सुबिशी है, मजाक है, वो भी सिखाता है आपको। उसके बाद हम दोबारा एक बार और बात करते हैं मशीन शॉप में। यहाँ पे मशीन वीएमसी दिखाई दे रही है हमें। वीएमसी का मतलब है वर्टिकल मशीनिंग सेंटर। तो IETR आपको वीएमसी मशीन की ऑपरेटिंग और प्रोग्रामिंग दोनों सिखाएगा। इसमें भी सेम वही कंट्रोल जो पैनल है आपका वो सीमेंस भी है, फानुक भी है, हास भी है, मित्सुबिशी भी है, मजाक भी है। तो आपको मोस्टली हर एक पैनल की ऑपरेटिंग, हर एक चीज़ की नॉलेज, उसके बाद प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं, कैसे होता है, उसके बाद जो कटिंग है, जो मैंने डाई डिज़ाइन बनाया है वो कैसे करते हैं, हर एक कोर्स आपको IETR करवाता है। उसके बाद एक और मशीन है, हमने नाम भी सुना है, C N C W E D M. C N C W E D M का मतलब क्या है कि W E D M wire electrical discharge machine, जिसको हम इंडस्ट्री लैंग्वेज में वायर कट बोलते हैं। कहने का मतलब एक पतली सी तार होती है ब्रास की, इससे मटेरियल कटिंग होता है, इसीलिए हम इसको वायर कट बोलते हैं। ये भी मशीन तकरीबन बहुत सारी इंडस्ट्री में मिल जाती है आपको। हम इसकी ऑपरेटिंग और प्रोग्रामिंग दोनों सिखाते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं cad cam सॉफ्टवेयर के बारे में। कई इंडस्ट्री में क्या होता है, जो कैम का डिपार्टमेंट है, कैम कंप्यूटर एडिट मैन्युफैक्चरिंग, यानी कि कंप्यूटर एडिट मैन्युफैक्चरिंग बोल देते हैं इसको, या कंप्यूटर एडिट मशीनिंग भी बोल देते हैं। जो इसका डिपार्टमेंट है वो कई बार डिज़ाइन डिपार्टमेंट भी होता है और कई बार अलग बना देते हैं। वहाँ पे सिर्फ अलग बनाने का मकसद क्या है कि जो प्रोग्रामर प्रोग्रामर होते हैं वो सिर्फ प्रोग्रामिंग ही करे अपने आराम से। तो इसलिए ये सॉफ्टवेयर भी हम या IETR बहुत अच्छे से करवाता है और भी प्रैक्टिकल करवाते हैं हम। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बेसिक करवाया और बच्चों को आगे भेज दिया। हम अच्छे से उसके बारे में हर एक नॉलेज देते हैं कि आपका टूल है, कौन सा टूल लगेगा, या आपका जो प्रोफाइल है उस प्रोफाइल को finishing, rough cut, trim cut कैसे लगाते हैं। तो ये बहुत सारी बातें हैं। हम अगली वीडियो में हर एक चीज़ के बारे में डिटेल से डालेंगे। अभी हम सिर्फ बात करें डिपार्टमेंट वाइज।
तो ऐसे ही डिजाइन डिपार्टमेंट के हमने को जो कोर्स थे वो बताए, जो बेसिक कोर्स थे। अब IETR आपको डोमेन कोर्स भी करवाता है, जो मैनेजमेंट के कोर्स हैं, जैसे पीपीसी है, प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल है, प्रोडक्ट कॉस्टिंग है, थ्री एम है, फाइव एस है, फाइव विद कंसेप्ट है, सेवन क्यूसी टूल्स हैं, उसके बाद डब्ल्यू टी मैपिंग है, पोक योक एंड काइजन है। उसके बाद मैंने सबसे पहले बताया था मैनेजमेंट इन्फो सिस्टम। तो कहने का मतलब जो मैनेजमेंट कोर्स हैं, अगर आप सोचते कि नहीं मुझे तो एचआर डिपार्टमेंट या मैनेजर ही बनना है, तो आप ये कोर्स हमारे IETR से कर सकते हो। उसके बाद IETR हमारे स्टूडेंट को गारंटी देता है कि उनका कैरियर ग्रोथ करेगा अगर वो यहाँ से कोर्स करते हैं। हम अपने स्टूडेंट को बहुत अच्छी ट्रेनिंग देते हैं और इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोर्स करवाते हैं और उनके जो मेन डिपार्टमेंट है ज़्यादा फोकस उनके ऊपर करते हैं। प्लानिंग पार्ट में हम बताते हैं, कॉस्टिंग एनालाइज पार्ट है वो सिखाते हैं। कहने का मतलब बहुत सारे कोर्स हैं जो IETR प्रोवाइड करवाता है। इस टाइम पे IETR की अलग अलग ब्रांचें हैं, तकरीबन पाँच छः ब्रांच है जो अलग अलग एरिया वाइज हैं। जो मेन ब्रांच है वो आपकी मुलाना अम्बाला में है। IETR के अगर हम बात करते हैं फैसिलिटीज़ की, तो यहाँ पे मशीनरी हमारे पास अवेलेबल है, हम प्रैक्टिकल करवाते हैं, उसके ऊपर स्मार्ट क्लास देते हैं। उसके बाद सबसे अच्छी बात IETR में क्या है कि हम किसी इंडस्ट्री के साथ मिलके काम करते हैं। किसी भी इंडस्ट्री की हम प्रॉब्लम लेते हैं, उस प्रॉब्लम के ऊपर स्टूडेंट को मिला के स्टूडेंट स्टूडेंट के साथ में काम करते हैं और उस के ऊपर जो भी प्रॉब्लम आती है, जो भी एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, वो सारा कुछ डिस्कस करते हैं हम अपने स्टूडेंट के साथ, ताकि जब स्टूडेंट कहीं पे जॉब के लिए जाए तो उसको ये ना हो कि नहीं ये चीज़ मुझे नहीं आती। तो कहने का मतलब IETR प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट के साथ सबको अच्छी ट्रेनिंग देता है। उसके बाद हमेशा कोशिश होती है IETR की अपने स्टूडेंट को बेस्ट अपॉर्चुनिटी दे। IETR जो भी इंडस्ट्री में इंटरव्यू वगैरह होते हैं उसके ऊपर भी हर एक टूल के बारे में अपने स्टूडेंट को गाइड करता है। उसके बाद लास्ट का आ, किसी में ये पिक्चर बनाया है, बहुत ही अच्छा है। इसमें कहने का मतलब ये है कि जब हमारे पास स्टूडेंट आता है तो उसका माइंड सेट नहीं होता, वो अलग अलग कुछ ना कुछ ना कुछ सोचता रहता है, मैं क्या करूँ क्या ना करूँ, कैसे करूँ, कहाँ जाऊँ कहाँ ना जाऊँ, कि ऐसा क्या करूँ मुझे मेरा करियर ग्रोथ स्मूथ हो जाए। वो IETR में आता है, IETR उसको एक अच्छा कोर्स, अच्छी लाइन देता है और उतना स्मूथ कर देता है कि वो अपने आप को ईजिली मार्केट के अंदर उतार सकता है। तो आज के आज का वीडियो हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। अगर आपको अच्छा लगा हो मेरे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो, ताकि मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी जानकारी जो इंडस्ट्री के है वो लेके आता रहूँ। और कोशिश होगी हमारी कि जो जानकारी रियल में है, इंडस्ट्री में अवेलेबल है या आज के टाइम पे इस चीज़ की डिमांड है, हम वही आपको देंगे। इसमें कोई भी फेक या कोई भी ऐसी जानकारी नहीं होगी जो बच्चों के काम ना आए। Thank you, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।